Hello friends, welcome back to my channel, this is Subhash. चलिए देखते हैं कल मार्केट काउंट हम कर सकता है, कौन सा Stocks आप ट्रेड कर सकते हो, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। अगर हम लोग bank nifty 15 मिनट चार्ट्स के अंदर देखेंगे, मार्केट में बहुत अच्छा ब्रेकआउट तो हुआ था, लेकिन सिमिलर पैटर्न बार बार रिपीट हो रहा है। मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, जब भी मार्केट डाउन ट्रेंड में रहता है, राइट, इस सिंगल स्पाइक करके मूव नहीं कर सकते। 12:30 के बाद ब्रेकआउट ही सस्टेन करेंगे। तो मॉर्निंग आवर में अगर ब्रेकआउट किया है तो चांसेस है ये थोड़ा सा सेलिंग का प्रेशर में आ सकता है। तो मॉर्निंग आवर में ब्रेकआउट के बाद ये फिर से सेलिंग के प्रेशर में आ गए और इन द एंड में 36,200 जो क्रूशियल लेवल है, इंपॉर्टेंट लेवल, उसी के पास आसपास ट्रेड हो रहे हैं। तो यहाँ पे लास्ट स्विंग अगर देखेंगे राउंड लेवल 36,100, दैट मीन्स 36,300 से लेकर 36,100 इसी के बीच में अगर मार्केट ओपन होता है, that the best place for seller, क्योंकि यहाँ खुलने के बाद अगर ये क्रॉस करता है 36,100 फिर इमीडिएट सेलिंग हो सकती है और हम लोगों को एटलीस्ट 36,000 हो गया या फिर 39,800 ये सारे टारगेट्स मिल सकते हैं। लेकिन मार्केट अगर 36,300 के ऊपर कहीं पे खुलता है और 5-10 मिनट यहाँ पे सस्टेन कर जाता है तो यहाँ से थोड़ा सा मार्केट पॉज ले सकता है, इतना बड़ा शार्प सेलिंग नहीं होगा। हाँ, और एक पॉइंट आ सकता है, बहुत बड़ा अगर गैप डाउन खुला, लेट्स इमेजिन कल ही 300-400 पॉइंट नीचे गैप डाउन खुलता है, एनीथिंग मोर देन 300 पॉइंट से अगर ज़्यादा खुलता है, लाइक 350 पॉइंट से अगर ज़्यादा गैप डाउन कहीं पे खुलता है तो चांसेस है थोड़ा सा ये पुल बैक दे सकता है, क्योंकि एक अच्छा सपोर्ट है 35,800 या 900 के आसपास एक अच्छा सपोर्ट है। तो पहले इंटेंशन हम लोग का होना चाहिए, अगर ये फ्लैट खुलता है तो यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग सेलिंग के लिए प्लान करेंगे तो एक अच्छे लेवल पे मिल जाए। बहुत बड़ा गैप अप खुला तो थोड़ा हम लोग वेट करेंगे, सेम डे कल के दिन वेट करेंगे, हम लोग ट्रेड एग्रेसिवली नहीं लेंगे, ना बाइंग के लिए ना सेलिंग के लिए नहीं, क्योंकि 36,500 या 400 ऐसे ओपन होता है और ये आ जाता है 36,100, तब तक ऑलरेडी 300-400 पॉइंट ट्रैवल कर चुका होगा, तो यहाँ पे और हम लोग सेल नहीं कर सकते। सेलिंग यहाँ पे एग्रेसिव हो सकता है क्योंकि जितने लोग यहाँ पे लास्ट आवर्स में बाइंग किए होंगे उनका स्टॉप लॉस ये स्विंग के आसपास होगा। अगर ये फ्लैट खुलने के बाद क्रॉस करेगा तो सेलर्स को बहुत ज़्यादा पैसा मिला भी नहीं होगा, तो उन लोग वेट कर सकते हैं एक बड़े टारगेट के लिए। तो ये सारे पॉइंट ध्यान में रखो। मार्केट फ्लैट खुला तो एक अच्छा प्रॉफिट हो सकता है, अगर गैप अप खुला गैप डाउन खुला थोड़ा सा रिवर्सल प्लान कर सकते हैं, अगर गैप डाउन खुला थोड़ा सा रिवर्सल प्लान हो सकता है, लेकिन after seeing a price action 5 minute chart में हम लोग प्राइस एक्शन देखेंगे, फिर उसी हिसाब से हम लोग ट्रेड करेंगे। तो चलिए हम लोग निफ्टी देख लेते हैं। निफ्टी अगर देखेंगे हम लोग सिमिलर काइंड ऑफ पैटर्न में ट्रेड कर सकते हैं। मॉर्निंग आवर में ब्रेकआउट दिया, उसके बाद एक कंटिन्यूसली सेलिंग के लिए आ गया। अगर हम लोग देखेंगे निफ्टी प्रीवियस डे पे एक अच्छा ब्रेकआउट दिया था, 12 ओ क्लॉक के बाद इसने सस्टेन किया, मॉर्निंग आवर में ब्रेकआउट दिया तो थोड़ा सा यहाँ पे सेलिंग का सिनेरियो आ गया। जनरली क्या होता है, एक अच्छा अगर मार्केट रहता तो अराउंड 17,420 या 400 के आसपास मार्केट ट्रैवल करता, होल्ड करता, सेकंड हाफ में फिर थोड़ा सा बुलिश साइन दिखाता, लेकिन अभी थोड़ा सा सेलिंग के साइड दिख रहा है तो 17,300, 400 ये सारे लेवल एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकते हैं। तो पहला हम लोग का इंटेंशन ये होना चाहिए, मार्केट अगर 17,250 के नीचे एंड 17,200 ये 50 पॉइंट रेंज के अंदर कर खुलता है तो इट्स बेस्ट प्लेस। खुल नीचे अगर जाता है 17,200 के नीचे हम लोग प्लान कर सकते हैं सेल करने के लिए। स्टॉप लॉस 50 टू 60 रुपीज होना चाहिए, टारगेट वन टू टू रहेगा।
सॉरी निफ्टी के अंदर आप 25 से 30 रुपए का स्टॉप लॉस प्लान करना और वन टू हम लोग का टारगेट रहेगा 50 टू 60 70 पॉइंट हम लोग का टारगेट रहेगा। लेकिन अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुल जाता है तो हम लोग थोड़ा सा प्राइस एक्शन देखेंगे, फिर उसी वे में हम लोग प्लान करेंगे कौन से साइड, क्योंकि रिवर्सल भी प्लान हो सकता है। हम लोग सेलिंग के लिए एक्सपेक्ट कर रहे थे तो डायरेक्टली गैप डाउन खुला तो सेलर कुछ लोग प्रॉफिट भी बुक कर सकते हैं, थोड़ा सा ट्रेंड रिवर्सल हो सकता है, लेकिन प्राइस एक्शन के साथ कंफर्म होना चाहिए, स्मॉलर टाइम फ्रेम में डब्ल्यू पैटर्न बनना चाहिए कंफर्मेशन के लिए। अगर ये गैप अप खुल गया तो it will look like a volatile market आएगा, ये क्लोजिंग प्राइस के आसपास वॉलेटिलिटी क्रिएट करेगा, तो इसके लिए हम लोग एग्रेसिव ट्रेड नहीं करेंगे। अगर गैप अप खुला, गैप डाउन एंड फ्लैट में थोड़ा सा हम लोग प्लान कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम लोग स्टॉक देख लेते हैं। पहला स्टॉक है रिलायंस। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे एक अच्छे जगह पे ट्रेड कर रहा है, एक अच्छा बहुत बड़ा फोर टू फाइव परसेंट या सिक्स परसेंट के आसपास यहाँ ब्रेकआउट देता है, उसके बाद ये मोमेंटम नहीं है, फॉलो थ्रू नहीं है। अभी अगर देखिए कंजुकेटिव तीन दिन मार्केट ट्राई किया ऊपर लेने के लिए, लेकिन अभी एग्रेसिव सेलिंग भी आ रहा है समवेयर अराउंड 2500 लेवल के आसपास, लास्ट सेलिंग 2500 लेवल के आसपास। तो जब तक इसके ऊपर कैंडल क्लोज नहीं देता तब तक हम लोग इसको बाई नहीं करेंगे। और करंट लेवल पे ऑलमोस्ट 100 पॉइंट ये गिर चुका है, तो 2400 एक राउंड लेवल है। अगर ये क्रॉस करता है लेट से 2403 या फिर 05 ये लेवल्स क्रॉस करते हैं, टेन टू फिफ्टीन रुपीज़ का स्टॉप लॉस होना चाहिए और ये स्विंग के आसपास हम लोग का टारगेट होना चाहिए 1350, ये सारे लेवल हम लोग का टारगेट होना चाहिए। तो टेन टू फिफ्टीन रुपीज़ का स्टॉप लॉस रहेगा, वन इस टू हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है भारती एयरटेल। अगर हम लोग देखेंगे नो डाउट ये सेलिंग का प्रेशर था, थोड़ा सा पॉज लिया है, कल इसको हम लोग प्लान कर सकते हैं, लेकिन मेक श्योर कीजिएगा नहीं 383 या फिर 84 के नीचे हम लोग प्लान करेंगे, उससे पहले नहीं। जस्ट इमेजिन अगर गैप अप खुल गया हम लोग इसको इग्नोर करेंगे, लेकिन ये ब्रेकआउट लेवल है, इसी लेवल पे बुलिश कैंडल होल्ड नहीं कर पा रहा। अगर ये फेलियर होता है तो तेजी से आ सकता है, लेकिन अभी करंट लेवल के हिसाब से अगर ये क्रॉस करता है तो दोनों स्विंग क्रॉस हो जाएंगे तो एक अच्छा सेलिंग का प्रेशर आ सकता है। फिर 370 के आसपास एक सपोर्ट है तो वहां तक जा सकता है, लेकिन अगर ये गैप अप खुल जाता है तो you need to ignore. अगर भारतीय एयरटेल 385 के नीचे निकलता है तो हम लोग प्लान कर सकते हैं, थ्री टू फोर रुपीज़ का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इस टू हम लोग का टारगेट होना चाहिए। नेक्स्ट स्टॉक है ओएनजीसी। अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे थोड़ा सा ये बेस क्रिएट कर रहा है, अभी एक रेजिस्टेंस एरिया पे है, लेकिन अगर ये क्रॉस कर जाएगा तो एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है। सेलिंग के प्रेशर पे था, लास्ट डे एक हॉल्ट किया 140 के आसपास, अब ये रिवर्सल आ रहे हैं, तो ये पॉइंट पे थोड़ा सा फाइट हो सकता है बायर सेलर के बीच में। अगर गैप डाउन खुल गया it's a sign कि नहीं ये नेगेटिव सिनेरियो में हम लोग टच नहीं करेंगे, लेकिन अगर फ्लैट खुल के ये क्रॉस कर रहा है तो हो सकता है 140 150 के आसपास ये क्लोज करने का कोशिश करेगा, सो that कि सेलर जोन से ऊपर निकल जाए। तो कल अगर ये 146 या 147 क्रॉस करता है तभी हम लोग परचेस करेंगे। फ्लैट खुलना चाहिए, 144 145 के आसपास खुलना चाहिए, फिर क्रॉस करना चाहिए। अगर 144 इसके नीचे कहीं पे खुलता है, लेट्स इमेजिन कि 43 42 नेगेटिव साइन खुलता है, गैप डाउन खुलता है, तो हम लोग इसको इग्नोर करेंगे। एक अच्छे लेवल पे दिख रहा है लेकिन फ्लैट खुलना चाहिए। चलिए अभी हम लोग नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं, IOC similar kind of pattern है। यहाँ से 124 के आसपास एक स्पेस है, अगर मार्केट 123 क्रॉस करता है हम लोग प्लान कर सकते हैं। एक से डेढ़ रुपये का स्टॉप लॉस होना चाहिए, सिमिलर मैनर में फ्लैट खुलना चाहिए। कभी कभी क्या होता है, लेट्स इमेजिन यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे मार्केट ऊपर की तरफ मूव कर रहा था, अगर ये इस तरीके से गैप डाउन खुलेगा तो फिर ये नेगेटिव साइन हो चुका है, हम लोग इसको टच नहीं करेंगे। लेकिन अगर फ्लैट खुल के ये क्रॉस कर रहा होगा तभी हम लोग प्लान करेंगे। यहाँ पे एक रेंज बना चुका है, एक अच्छे लेवल पे निकल रहा है। अगर 123 क्रॉस होता है तो एक से डेढ़ रुपये का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इस टू हम लोग का टारगेट होना चाहिए। आई होप ये सारे पॉइंट आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.